मुख्य मंत्री नीतिस कुमार ने दुर्गा पुजा से पहले अपने चार लाग से अधी करमचारियों को समय से पहले बेतन भुक्तान करने का एलान कर दिया है। पहले जहां बिहार सरकार पर यह आरोप लगता था कि सरकार काम तो अपने कर्मचारियों से करवा लेती है, लेकिन जब बात बेतन देने का होता है तो महीनों महीनों तक अठका के रखती है अपने करमचारीों कोई ख्याल नहीं रखती, लेकिन तेवहारों का मौसमा गया है, ऐसे में उनके करमचारी अच्छे से तेवहार मना पाए, इसके लिए मुख्यमति निर्देश कुमार ने निर्देश जारी कर दिये हैं, और सभी करमचारीों को इस महीने के समय से पहले ही बेतनुन के खाटे में डाल दिया जाएगा। बिहार सरकार के अंदर काम कर रहे चार लाग सरी करमचारियों को इस महीने की किस तीथी को वेतन भेया जाएगा। मितिश कुमार के निर्देश के बाद किस विवाग ने इस पर फैसला लिया है। अब तक किस तारीक को सरकार अपने करमचारियों को वेतन का भुगतान करती थी और सरकार के इस फैसले लेने के पीछे क्या बज़ा बताया गया है। सब आपको बताएंगे। नमस्कार मेरा नाम परितोर शाही है और आप जनता जंग्शन देख रहे हैं। अब हर दुषरे दिल पतना की सरकों पर भिहार सरकार हे कमचारियों के द्वारा किये जारे आंदोलन के बारे में समाचार में सुनते ही होंगे। जिसमें जानातर मुदाया होता है कि सरकार हमें समय पर सेलरी नहीं देती है, सेलरी नहीं मिल पाने के कारण हमें नौकरी में होने के बावजूद अपना घर परिवार चलाने के लिए दूसरों से करज लेना पड़ता है। खोली और दिवाली पर ही अपने करमचारियों को सेलरी देती है, यानि लगवक छे महीने के अंतरा पर उन्हें सेलरी मिलता है, इन सब आरोपों के बीच अब बिहार सरकार ने अपने नौकर साहों के लिए एक दिल खुस कर देने वारा नूज दिया है। बिहार सरकार ने परदेश के सभी चारला करमचारियों को इस बार दसहारा और अने पर्व को देखते हुए इस महीने की 26 सितंबर से ही बेतन भुक्तान करने का निर्देश दे दिया है। मुख्य मंतरी के निर्देश पर बित विखाग ने बड़ा फैसला लेते हुए एक एलान किया है कि हमारे करमचारी अच्छे से खुसी खुसी अपना पर मना पाए। इसके लिए निर्देश दिया गया था कि तैस समय से पहले ही इस वार बेतन का भुक्तान किया जाए। और हमने तोड़ित निर्देश लेते हुए फैसला लिया है कि इस महीने 26 तारीक को ही यानि 26 सितंबर को ही करमचारीों के एकाउंट में उनकी सेलरी भेज देंगे। बिहार सरकार के बित मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया कि समय से पहले वेतन मिलने से सभी राज कर्मी भक्ती उत्साह और उलास के साथ अपने सुपशिंद्गों के साथ पर्वतेवार मना सकेंगे। दो सालों से कुरोना मां हमारी के कारण हम ऐसा नहीं कर पा रहे थे। ऐसे में हमें पता चला कि हमारे राज के कर्मी ठीक से पर्वतेवार नहीं मना पा रहे हैं। इस साल हमने अपने मुख्यमंत्री औरोप मुख्यमंत्री के साथ बैठ कर इस वारे में चर्चा की, वहां इस वारे में गहन विचार भी मर्स किया गया, तब हम इस मिश्कर्च पर आये कि इस साल हमारे करमचारियों को तियोहार मनाने में कोई आर्थिक परिसानी न हो, इसके प्रदान सभाव बिधान परिस्द और राजपाल के प्रधान सचीव को फत्र लिखा गया था और पत्र में कहा गया था कि अगले सब्ता से दुर्गापुजा शुरू हो जाएगा इसके लिए हमारी मांगों को मानी जाए अब सरकार ने इस मांग को मान लिया है और बेतन का भुक्तान इस महीने के 26 तारिक से होना सुरू हो जाएगा बिहार सरकार के इस फैसले से सभी राजिकर्मी घुस है क्योंकि नौकणी में होने के बावजू समय पर बेतन न मिलने के कारण ए लोग अच्छे से कोई परतिवार नहीं मना पाते थे अपना घर परिवार चलाने के लिए उन्हें दूसरों से कर्ज देना परता था और फिर छे महीने बाद जब सरकार उन्हें सेल्डी देती थी तब इनके बेतन का लगवाग आथा पैसा तो कर्ज चुकाने में ही खत्म हो जाता था नौकणी में होने के बावजूद इनकी आर्थिक की सिटी ठीक नहीं बाखी ख़वरों के लिए एक इस महीने के अंतिम तारी को नहीं बल्कि 5 दिन पहले ही कर्मचारीों को सरकार बेतन दे देगी सब्कार करें बाखी ख़वरों के लिए बने रही है हमारे साथ देखते रही है चन्ता जंगसन अगर आप या वीडियो थीटूब फेस्टूब पर देख रहे हैं तो वृडशिव च neutrूब लाइक और शेंगर कीजिए अगर यूटूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए बाकी ख़बरों के लिए बने रही है हमारे साथ कीमिरे के पिछे छुम होगी हैं विसाल बहुत बहुत धन्यवाद